नमस्कार, law graduates के लिए वैकेंसी है। West Bengal State Health and Family Welfare Samiti की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है और इसकी लोकेशन जो रहने वाली है Kolkata में रहने वाली है। तो अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, कैसे आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करनी चाहिए, तो ये सारी जानकारी आपको हम इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। लीगल असिस्टेंट की पोस्ट वैकेंसी है और यहाँ पे जो आपकी सिलेक्शन होने वाली है वो इंटरव्यू के आधार पर होने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी भी बहुत ही कम लग रही है यहाँ पे। तो कैसे आपको अप्लाई करनी है, क्या लास्ट डेट रखी गई है, कितनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे मांगी गई है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। इससे पहले कि हम इस वीडियो की शुरुआत करें और आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दें, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, लॉ ग्रेजुएट हैं या एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करें चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी मिस ना हो। अभी आप आपके स्क्रीन पे इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देख सकते हैं जो कि West Bengal State Health and Family Welfare Samiti की तरफ से जारी किया गया है और ये जो नोटिफिकेशन है बीस आठ दो हज़ार चौबीस को जारी किया गया है। यहाँ पे जो है लीगल असिस्टेंट के पोस्ट पे एप्लीकेशन इन्वाइट किया गया है, मंगाया गया है और यहाँ पे इस पोस्ट के लिए जो है इंटरव्यू के आधार पे आपको जो यहाँ पे सिलेक्शन मिलने वाली है। आपको बता दें कि ये जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस का जॉब होने वाला है, इसलिए आपको इनिशियली आपको यहाँ पे सिर्फ छः महीने के लिए, छः महीने के पीरियड के लिए आपको एंगेजमेंट किया जाएगा, आपकी एंगेजमेंट होगी। और यदि आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है, आपके काम से ये लोग सेटिस्फाइड होते हैं, आपकी सर्विस अच्छी रहती है, तो यहाँ पे जो हायर अथॉरिटी है वो जो आपकी जॉब की पीरियड है उसे बढ़ाया जा सकता है। इस पोस्ट के लिए आप जो है ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई करना चाहें तो ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई करना चाहते हैं, इन्हें इसके एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट आउट करके फिल करके स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अप्लाई करने का जो एप्लीकेशन फ़ी है यहाँ पे पचास रुपया रखी गई है। आप जानते हैं कि कौन इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, कितनी पोस्ट की वैकेंसी निकल के आई है, सैलरी कितनी मिलने वाली है और एज लिमिट क्या है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे इसकी एक टेबल देख सकते हैं, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दिया गया है। नेम ऑफ पोजीशन की बात करें तो लीगल असिस्टेंट की पोजीशन है, इस पोस्ट पे आपकी वैकेंसी है। इसेंशियल क्राइटेरिया में अगर हम बात करें एकेडमिक क्वालिफिकेशन की, तो जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वे लॉ ग्रेजुएट होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। साथ में उनके पास कम से कम बार काउंसिल में आपकी इनरोलमेंट होनी चाहिए West Bengal में। यानी कि सीधे तौर पे आपको यहाँ पे इंडिकेट किया जा रहा है कि जो West Bengal के जो कैंडिडेट है जिन्होंने West Bengal बार काउंसिल में अपना इनरोलमेंट कराया है वही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा आपके पास जो बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन की। एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पे मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, यानी कि कम से कम आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपकी जो एक्सपीरियंस है Kolkata हाई कोर्ट में होनी चाहिए। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे टोटल एक पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई है जो कि एसटी कैटेगरी के लिए है सिर्फ, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट ही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
एज की बात करें तो पैंतीस साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। और सैलरी की बात करें तो यहाँ पे बत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पे दी जाएगी। तो देखिए इस पोस्ट के लिए जो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट है वो तो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं वही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ वही इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो अगर आप भी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप जो है एसटी कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं तो आपको अप्लाई कैसे करनी है वो भी बता देते हैं। अप्लाई करने के लिए जो इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है आपको फिल करनी होगी, या आप चाहे तो ऑफलाइन माध्यम से भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे क्लिक करके डायरेक्टली आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन की बात करें तो जितने भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनको जो है शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और जिन कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाता है उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के आधार पर ही आपको ये जॉब पोस्ट मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो आपको बता दें कि यहाँ पे जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है 20 अगस्त 2024 से शुरू हो चुकी है और यहाँ पे जो इसकी रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट रखी गई है उनतीस अगस्त 2024 रखी गई है। लास्ट डेट ऑफ जो है एप्लीकेशन को सबमिट करने का जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फ़ी की वो जो है इकतीस अगस्त 2024 रखी गई है और एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट सबमिशन करने की जो लास्ट डेट है वो तीन सितंबर 2024 है। तो सीधे तौर पे अगर हम बात करें तो इसकी रजिस्ट्रेशन पहले आपको उनतीस अगस्त से पहले करनी होगी और उसके बाद जो है इकतीस अगस्त से पहले आपको इसकी एप्लीकेशन फ़ी जमा करनी होगी और तीन सितंबर तक आप जो है अपने एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन माध्यम के अलावा ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई करते हैं तो आपको दस सितंबर तक आपको इसके एप्लीकेशन फॉर्म को जो एड्रेस बताया गया है उस एड्रेस पर सेंड कर देनी है। बेहतर होगा कि आप इसके लिए ऑनलाइन माध्यम से ही अप्लाई करें, क्योंकि ऑफलाइन के झंझट में पड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो अगर आप इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल है, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई जरूर कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है अप्लाई करने का भी और इस नोटिफिकेशन का भी, तो आप जाके अप्लाई जरूर कीजिए। जल्दी मिलते हैं एक और नई लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।